हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है उमेश कोली फिर से सोगत आपका मेरे चानल यूकेटेक में दोस्तो आपने डीवेयर या फिर एन्वेयर में एक प्रोब्लम जरूर देखियोगी कौन सी हार्डिस्ट नॉट डिटेक की आज हम बात करने वाले कि हमारे डीवेयर में अगर हार्डिस्ट नॉट डिटेक का प्रोब्लम आ रहा है तो इसका सोलेशन केसे करें एक हमारे पास एट चैनल का डीवेयर है और दूसरा है और चैनल का धिरा अब इन दुरम में आपको दिखाता हूं किसका सोलेशन केसे करना है दोस्तों हमारे DVR में अगर हाड़ी स्नॉट कनेटेट दिखा रहा है तो यह दो प्रोलम की वज़से हो सकता है पहला जो प्रोलम है हमारा जो हाड़ी से वह किसी तरह से ड्यामेज हो जाता है तो उसके वज़से हमारे DVR में हाड़ी स्नॉट डिटेक का प्रोलम दिखाता है और दूसरा जो प्रोलम यह सा है कि हमारा हाड़ी से वह पार्टिशन सिलेक्षन नहीं कर पाता है मतलब GPT तो MBR उसको कनोट करना पड़ता है तो वह हमार कर दिस्ट करेंगे कि हार्ड इसंट में क्या प्रॉब्लम है। पर्टिशन में प्रॉब्लम है या पिर हार्ड इस डामेंज है। अगर आपके DVR में भी हार्डिस का प्रोब्लम आ रहा है तो सबसे पहले आपको DVR का पावर एड़ाप्टर चेक करना है अगर मानलों आपका DVR का पावर एड़ाप्टर सही तरह से ओल्टेज आउटपूट नहीं कर रहा है तो हमारा जो हार्डिस है प्रोपर तरह के से कनेट नहीं हो पाता है पावर एड़ाप्टर को चेक करने के लिए आपको मल्टिमीटर लेना है और इसे चेक करना है अगर 12 वोल्टेज से कम वोल्टे जाते तो आपको एड़ाप्टर चेर काना पड़ेगा इसके बाद आपको hard disk के power saada cables को check कर लेना है, लेकिन दोस्तों मैंने hard disk के cables और adapter भी check कर लिया लेकिन इसमें कुछ प्रॉलम नहीं है, तो अब हमको hard disk को check करना है, hard disk को check करने के लिए आपको DVR में से hard disk को disconnect कर देना है, और किसी PC में और आपको इस hardisk को किसी computer में connect कर जाना है computer में connect करने के बाद आपको computer on कर जाना है जिन इसके बाद आपको my computer में जाना है और यहाँ पर आपको check करना है कि आपका hardisk का partition यहाँ पर show कर रहा है कि नहीं कर रहा है आप देख सकते हो मेरा hardish यहाँ पर नई कर रहा है तो आपको my computer पर right click करके manage में जाना है जोनने इसके पाद आपको disk manage में पर click करना है और यहाँ पर आपका hardish शो करेगा आपको simply यहाँ से इसका partition type चेन्ग करजेना है यानि GPT to EMDR convert करजेना है जिन आपका जो प्रॉब्लम है वो सोल हो जाएगा जिन इसके बाद आपको कॉंपूटर आप कर गेंगे साड़िस को डेस करनेट करके फिर से DVR में इस्टाल कर जाना है जांगा जिन आपको कर चाँब हो जाएगा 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 जिन आपको कर लदाना है देखे जुस्तों मेरे हार्डिफ प्रपर तरह के से कनेट हो गई है आप देख सकते हो प्रपर तरह के से कनेट है आप देख सकते हो